वेलकम स्टूडेंट्स, आज इस वीडियो में हम पढ़ेंगे oxidation number के बारे में। <clears throat> तो सबसे पहले देखते हैं कि oxidation number होता क्या है। Oxidation number of an element may be defined as charge which an atom appears in its ion और appears when present in combined state with other atom. अब इसमें क्या होता है, oxidation number हम, हम कैसे देखते हैं कि जब भी कोई एलिमेंट है, जैसे ये Na है, Na के ऊपर कौन सा चार्ज आपको दिया गया है। अब Na है, Na का अगर हम कॉन्फ़िगरेशन देखते हैं तो मोस्टली 281 होता है। तो क्या करता है ये अपना एक इलेक्ट्रॉन दे देता है, तो इसके ऊपर कैसा चार्ज आ जाता है, Na प्लस। तो Na प्लस का मतलब क्या है, ये इस एटम के ऊपर जो चार्ज प्रेजेंट है वन चार्ज है, तो इसका जो oxidation number है वो कितना हो जाएगा, प्लस वन। ऐसे अगर Cl है, Cl को हम कैसे लिखते हैं, Cl नेगेटिव लिखते हैं, तो जो इसका oxidation number होगा वो क्या होगा, नेगेटिव वन। और इसे हम कंबाइंड स्टेट में भी देखते हैं, जैसे कंबाइंड स्टेट में होता है, अभी तो ये क्या है सिंगल फॉर्म में है, खाली चार्ज आपको गिवन है, लेकिन अगर ये किसी और एटम या एलिमेंट के साथ कंबाइंड स्टेट में है तो तब भी हम इसका oxidation number फाइंड कर सकते हैं। उसके लिए कुछ रूल्स हम पढ़ेंगे कि किन रूल से हम oxidation number फाइंड कर सकते हैं। एक तो एलिमेंट्री स्टेट में क्या होता है या फिर कंबाइंड स्टेट में हो तब उसका oxidation number क्या होता है, या फिर चार्ज अगर प्रेजेंट हो तब उसका oxidation number क्या होता है। तो इस चीज़ को अभी हम पढ़ेंगे जब रूल्स देखेंगे हम। नेक्स्ट है oxidation numbers को हम oxidation स्टेट भी बोलते हैं। अगर कहीं पे oxidation number की जगह oxidation स्टेट लिखा आ रहा है तो इसका मतलब ही क्या है, वो oxidation number ही है। अब हम देखते हैं कि इसके रूल्स क्या है डिटरमाइन करने के। इसका फर्स्ट रूल है the oxidation number of an of all the atom in their elementary state और in any of its allotropic forms is always zero. इसका क्या मतलब है कि अगर आपका कोई एटम एलिमेंट्री स्टेट में या फिर फ्री स्टेट में है तो उसका जो oxidation number होगा क्या होगा, हमेशा ज़ीरो होगा। जैसे H2 है, ये क्या है, एक फ्री स्टेट में या एलिमेंट्री स्टेट में, तो इसका oxidation number ज़ीरो, O2 है ज़ीरो, P4 है तब भी ज़ीरो एंड S8 है तब भी ज़ीरो। खाली यही एग्जाम्पल नहीं है, इसके अलावा और भी एग्जाम्पल्स हो सकते हैं, ठीक है। तो लेकिन बस आपको इतना ध्यान रखना है, अगर ये एलिमेंट्री स्टेट में है तब क्या होगा, oxidation number हमेशा ज़ीरो होगा। सेकेंड रूल है इसमें the oxidation number of monoatomic ion is the same as the charge on it. इसका क्या मतलब है कि अगर कोई मोनोएटॉमिक आयन है, मोनो का मतलब होता है सिंगल, सिंगल अगर एटॉमिक आयन है आपके पास, जैसे ये है Na प्लस, ये क्या है, सिंगल है, और इसमें क्या होता है, जो भी आपको चार्ज इसमें गिवन होता है वही आपका क्या होता है, oxidation number होता है। जैसे सी एल माइनस है, सी एल माइनस क्या है, एक मोनोएटॉमिक आयन है, इस पर कौन सा जो गिवन है हमें चार्ज, नेगेटिव, नेगेटिव का मतलब क्या है, माइनस वन। ओ माइनस टू का मतलब क्या है, ऑक्सीजन पे कैसा चार्ज है, माइनस टू, तो यही इसका क्या होगा, oxidation number भी होगा। एम जी प्लस टू, ये प्लस टू क्या है, इसका oxidation number होगा। M P B plus two, P plus two given है आपको चार्ज, तो यही क्या होगा, प्लस टू इसका oxidation number होगा। एंड एफ माइनस का माइनस वन। नेक्स्ट है third rule, oxidation number of hydrogen is plus one when combined with non metal. इसमें क्या है, जब भी कोई हाइड्रोजन नॉन मेटल के साथ कंबाइन होगा तो उसका oxidation number क्या होगा, प्लस वन। एग्जाम्पल देख लेते हैं, H two O, H two O में ओ जो है वो क्या है आपका नॉन मेटल है, तो हाइड्रोजन का oxidation number क्या होगा, प्लस वन। एच एफ, इसमें क्या है, जो फ्लोरीन है वो आपका नॉन मेटल है, तो इसमें भी एच का oxidation number क्या होगा, प्लस वन। ऐसे ही अदर एग्जांपल्स हैं, H B R, B R इसमें नॉन मेटल है, सी एल नॉन मेटल है एंड आई नॉन मेटल है, तो एच का इसमें oxidation number क्या होगा, प्लस वन होगा। प्लस वन क्यों होता है, क्योंकि जो नॉन मेटल्स हैं उनके, उनके जो चार्जेस होते हैं मोस्टली क्या होते हैं, नेगेटिव चार्ज होते हैं, क्योंकि इलेक्ट्रॉन की क्या होती है, कमी होती है, तो वो एक इलेक्ट्रॉन क्या करते हैं, ले लेते हैं, एक ले लेते हैं, फिर जितने भी उनको चाहिए होते हैं लेते हैं, तो उसके अकॉर्डिंग उस पर कौन सा साइन आता है, नेगेटिव। तो न्यूट्रल करने के लिए सेकेंड कौन सा उसमें ऐड होता है, प्लस वाला। जैसे एच एफ है, एफ के लास्ट में सेवन होते हैं आउटर मोस्ट ऑर्बिट में, लेकिन इसको एट ऑक्टेट कंप्लीट करने के लिए कितने इलेक्ट्रॉन चाहिए होते हैं, एक इलेक्ट्रॉन चाहिए, तो वो किससे ले लेगा, एच, एच से ले लेगा। तो एच के पास कौन सा चार्ज होता है, अगर हम अलग अलग करके देखें, पॉजिटिव, एंड एफ के पास माइनस वन, तो प्लस वन नेगेटिव वन, तो इसी प्लस वन को क्या बोलेंगे, इसका oxidation number बोलेंगे प्लस वन। नेक्स्ट है fourth rule, oxidation number of hydrogen is minus one when combined with metals. अब इसमें बोला गया कि अगर हाइड्रोजन हमारा किसके साथ कंबाइन होगा, मेटल के साथ कंबाइन होगा, तब जो हाइड्रोजन का oxidation number होता है वो कितना होगा, माइनस वन होगा। इसमें जो मेटल्स हैं, मेटल्स कौन कौन से हैं, एल आई मेटल है, एन ए मेटल है, एम जी मेटल है एंड सी ए इसमें मेटल है, एग्जाम्पल के अकॉर्डिंग। तो इसमें जो हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन का oxidation number क्या होगा, नेगेटिव वन होगा, ठीक है, क्योंकि जो मेटल्स होते हैं उनके पास नॉर्मल कैसे चार्ज होता है, प्लस चार्ज होता है, तो न्यूट्रल करने के लिए कैसे चार्ज उसके साथ होगा, नेगेटिव चार्ज, और वो चार्ज किसका होगा इसमें, हाइड्रोजन का होगा। नेक्स्ट है fifth rule, oxidation number of alkali metal is plus one. Alkali metal कौन कौन से होते हैं, एन ए होता है, ठीक है, और कौन सा होता है इसमें, लिथियम होता है, सोडियम, लिथियम, फिर पोटेशियम होता है, रूबिडियम, ये होते हैं। ये क्या होते हैं इसमें, एल्कली मेटल्स होते हैं। इनका जो oxidation number होता है वो प्लस वन होता है। प्लस वन क्यों होता है, इसे हम एन ए का एग्जाम्पल ले लेते हैं। एन ए का एग्जाम्पल होता है इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन टू एट वन।
अब टू एट वन क्या होता है, इसके पास ये वन एक्स्ट्रा है तो वो क्या करता है, दे देता है अपना ये कंप्लीट करने के लिए, एट लास्ट में कंप्लीट करने के लिए। तो जब एक इलेक्ट्रॉन वो दे देता है तो इसके पास कैसा चार्ज आ जाता है, एन ए प्लस चार्ज आ जाता है। और ये जो प्लस होता है उससे क्या बनता है, प्लस वन oxidation number हो जाता है वो। इसी तरीके से इनके पास भी क्या होता है, लास्ट में एक एक इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा होते हैं तो वो क्या करते हैं, दे देते हैं, उन पर कैसा प्लस का चार्ज आ जाता है, प्लस वन, और वो प्लस वन ही क्या होता है इनका oxidation number. नेक्स्ट है six, oxidation number of alkaline earth metal. Alkaline earth metal कौन से होते हैं, एम जी हो गया, सी ए, बी ई, क्या होता है, एल्कलाइन अर्थ मेटल होते हैं। इसका कॉन्फ़िगरेशन क्या होता है, इसके लास्ट में जैसे इसमें वन था, इसमें क्या होता है, टू होता है। तो जब वो टू इलेक्ट्रॉन किसी को दे देता है तो एम जी के ऊपर कैसा साइन आ जाएगा, प्लस टू का आ जाता है। और जब प्लस टू है ये क्या होता है, इसका oxidation number हो जाता है। तो इसी तरीके से जितने भी एल्कलाइन अर्थ मेटल हैं उनका oxidation number क्या होता है, प्लस टू। सेवेंथ रूल है the oxidation number of halogen atom is minus one. Halogen atom कौन कौन से होते हैं, फ्लोरीन, क्लोरीन, इस टाइप से क्या ये क्या होते हैं, हेलोजन एटम्स होते हैं, ब्रोमीन, आयोडीन। तो इसका जो oxidation number होता है वो होता है नेगेटिव वन। और नेगेटिव वन क्यों होता है, जैसे फ्लोरीन है, फ्लोरीन का एग्जांपल देख लेते हैं, लास्ट में इसका टू एट सेवन होता है, तो इसको क्या होता है, एक इलेक्ट्रॉन की, एक इलेक्ट्रॉन चाहिए होता है अपना लास्ट का आउटर मोस्ट में एट कंप्लीट करने के लिए। तो जब एक इलेक्ट्रॉन लेता है तो इसके ऊपर कैसे साइन आता है, एफ माइनस का, और ये जो माइनस होता है इसी से आपका oxidation number क्या बनता है, नेगेटिव वन। इसी तरह से बाकी एग्जाम्पल्स में भी सेम ऐसा ही होता है, लास्ट में सेवन होता है, एक इलेक्ट्रॉन इनको चाहिए होता है कंप्लीट करने के लिए ऑक्टेट, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, माइनस चार्ज आता है, जो माइनस चार्ज आता है उसी से oxidation number क्या हो जाता है, माइनस वन। नेक्स्ट है oxidation number of oxygen is minus two. Oxidation number oxygen का जब भी हम कैलकुलेट करते हैं इसमें oxidation number अदर्स के भी, तो ऑक्सीजन को हम नॉर्मल क्या रखते हैं, माइनस टू रखते हैं, क्योंकि माइनस टू इसलिए रखते हैं oxidation का लास्ट में होता है टू एट सिक्स, तो इसको दो इलेक्ट्रॉन चाहिए होते हैं, जब दो इलेक्ट्रॉन चाहिए तो इसके ऊपर कैसा साइन आता है, माइनस टू का साइन आता है, जब ये दो इलेक्ट्रॉन्स ले लेता है तो इसलिए oxidation number oxygen का क्या बन जाता है, माइनस टू। नेक्स्ट है oxidation number of oxygen in peroxide is minus one. Peroxide में ऑक्सीजन का oxidation number होता है माइनस वन। परऑक्साइड का मतलब क्या है, जैसे एच टू ओ टू, ये क्या हो गया इसमें परऑक्साइड से। नेक्स्ट हो गया N A two O two, इसमें जो oxidation है उसका जो ऑक्सीजन का oxidation number क्या हो जाएगा, माइनस वन, इसमें माइनस टू नहीं रखेंगे oxidation number. नेक्स्ट रूल है tenth rule, oxidation number of nitrogen is minus three when it is combined with less electronegative atom. इसमें क्या बोला गया है कि जो नाइट्रोजन है उसका oxidation number क्या होगा, माइनस थ्री होगा अगर वो लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम के साथ अटैच है। अब जैसे इसमें एन एच थ्री है, एन एच थ्री में क्या है, जो एन है वो एच के अकॉर्डिंग हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव है, तो इसके अकॉर्डिंग इसमें क्या है, जो एच है वो क्या है, लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव है, than N, ठीक है। एच क्या है? लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव, तो एन का जो oxidation number है वो कितना हो जाएगा? माइनस थ्री हो जाएगा, क्योंकि अकॉर्डिंग टू एच जो एन है उसका इलेक्ट्रोनेगेटिविटी उसकी ज़्यादा है, इसीलिए। अब एन आई थ्री, इसमें भी क्या है, जो एन है वो लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव आई के साथ अटैच है, ये कंबाइन है, तो इसमें भी एन का oxidation number क्या हो जाएगा? माइनस थ्री। नेक्स्ट रूल है oxidation number of nitrogen is plus three when it is combined with high electronegative atom. अब अगर नाइट्रोजन हाई इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम के साथ अटैच है, ये कंबाइन है, तो इसका oxidation number क्या हो जाएगा? Plus three. The most electronegative atom क्या होता है? फ्लोरीन होता है। जैसे एन एफ थ्री का केस है, एन एफ थ्री में जो फ्लोरीन है वो हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव है देन एन, तो इसमें क्या होगा, जो एन का oxidation number है एज पर रूल कितना हो जाएगा? Plus three. And N C L three में भी जो सी एल है वो हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव है देन एन, तो इसका भी कितना हो जाएगा oxidation number एन का इसमें प्लस थ्री। नेक्स्ट रूल है and last rule, in neutral compound sum of oxidation number of all the atom is zero. Neutral compound मतलब क्या है, अगर आपको उसमें कंपाउंड में कोई भी चार्ज अगर आपको शो नहीं हो रहा है तो उसका जो सम है oxidation number का, जितने भी एटम्स हैं उनका क्या होगा, ज़ीरो होगा। एग्जाम्पल मैं बताती हूँ, जैसे एच टू ओ है, एच टू ओ ये क्या है, न्यूट्रल कंपाउंड है, इसमें आपको कोई भी चार्ज नहीं दिख रहा है, तो इन दोनों का जो oxidation number का सम होगा वो क्या होगा, ज़ीरो होगा। आगे हम कैलकुलेट करना सीखेंगे कि oxidation number को हम फाइंड करते कैसे हैं। अब oxidation number कैलकुलेट करते हैं, जिनके नीचे मैंने मार्क करा है इनका oxidation number हमें फाइंड करना है, तो कैसे करेंगे, एच टू ओ है, एच टू ओ में सबसे पहले देखेंगे, देखो ओ का हमें फाइंड करना है तो हम कैसे निकालेंगे एच टू ओ, तो कैसे इसे टू, टू हमने क्यों लिखा है, क्योंकि जो एच है उसके कितने एटम्स है, टू एटम्स है, इन टू एच का इसमें क्या होगा oxidation number plus one, plus one क्यों होगा, क्योंकि मैंने रूल में आपको बताया था अगर हाइड्रोजन नॉन मेटल के साथ जुड़ा होता है तो जो हाइड्रोजन का oxidation number होता है वो कितना हो जाता है, प्लस वन हो जाता है। अब ऑक्सीडेशन का हमें oxidation number किसका निकालना है, ऑक्सीजन का, तो ऑक्सीजन को क्या लिख दूंगी मैं, एक्स लिख दूंगी, इज इक्वल टू कितना आएगा, ज़ीरो। ज़ीरो क्यों आएगा, अभी लास्ट रूल में हमने पढ़ा था कि अगर जो कंपाउंड है अगर वो न्यूट्रल है तो oxidation number of all the atom कितना होगा, ज़ीरो होगा। तो इसे कैलकुलेट कैसे करेंगे, टू इंटू प्लस वन कितना हो जाएगा, टू हो जाएगा प्लस का, plus x is equal to zero. अब x कैसे निकालेंगे, ज़ीरो, ये प्लस का टू है और जब उस साइड जाएगा नेगेटिव टू हो जाएगा तो x की वैल्यू कितनी आएगी, माइनस टू। इस x की वैल्यू माइनस टू का मतलब क्या है कि जो oxidation number है ऑक्सीजन का वो कितना आया है हमारा, माइनस टू आया है। नेक्स्ट एग्जांपल है सी ओ टू। सी ओ टू में हमें निकालनी है सी की ऑक्सीडेशन स्टेट या oxidation number फाइंड करना है सी का, तो कैसे निकालेंगे, सी को हम मान लेते हैं एक्स, ओ का मुझे पता है इसमें कितना होगा, ओ का होगा माइनस टू, क्योंकि मैंने बताया था ऑक्सीजन का नॉर्मल में हम minus two oxidation number state लेके चलते हैं, तो प्लस टू है इसका एटम्स, तो टू इंटू माइनस टू, ये टू इसलिए आया क्योंकि यहाँ पे टू लिखा है, अगर यहाँ थ्री होता तो यहाँ थ्री आता, और ये माइनस टू है कि ऑक्सीजन का oxidation number minus two होता है। Is equal to इसमें भी ज़ीरो ही आएगा क्योंकि एक न्यूट्रल कंपाउंड है, तो एक्स टू टू जा फोर माइनस का is equal to zero. X is equal to zero, ये माइनस का इधर जाएगा प्लस फोर और एक्स कितना आएगा प्लस फोर। इस प्लस फोर का मतलब क्या है कि जो कार्बन है उसका oxidation नंबर कितना है प्लस फोर। इसमें हम निकालते हैं सबसे पहले सी टू एच सिक्स में किसकी निकालनी है हमें, सी की निकालनी है, कार्बन की निकालनी है। तो हम सी को मान लेंगे एक्स और ये क्या है टू लिखा है, सी टू दो एटम है तो कितना लिखेंगे हम टू इंटू एक्स लिख लेंगे इसे, ठीक है, two into x plus hydrogen की oxidation नंबर कितना होगा इसमें, हाइड्रोजन का प्लस वन, तो six into plus one is equal to zero. Two into x मतलब two x, six into plus one मतलब plus six is equal to zero. तो टू एक्स सिक्स उधर जाएगा नेगेटिव में हो जाएगा, और एक्स की वैल्यू हम कैसे फाइंड करेंगे, minus six by two cancel होगा, कितना आएगा x is equal to minus three. तो इसके अकॉर्डिंग क्या है, जो कार्बन है इसमें इसका oxidation नंबर कितना आ रहा है माइनस थ्री आ रहा है, ठीक है। नेक्स्ट हम करते हैं एस आई ओ टू में किसका निकालना है, एस आई का निकालना है। तो ऑक्सीजन का oxidation नंबर कितना होगा, माइ-, माइनस टू होगा, तो एस आई को मान लेते हैं एक्स प्लस टू एटम है तो two into minus two is equal to zero, x two two जा minus four is equal to zero, और जब उस साइड जाएगा तो एक्स की वैल्यू आ जाएगी पॉजिटिव फोर प्लस फोर, तो एस आई का oxidation नंबर कितना आया है प्लस फोर। नेक्स्ट हम निकालेंगे P B S O four में एस की। पी बी का, पी बी का मतलब क्या होता है, लेड होता है, क्या होता है लेड, और इसका oxidation नंबर होता है प्लस टू, तो पी बी का है प्लस टू, एस का मान लेंगे एक्स, एंड ऑक्सीजन का हमें पता है कितना होता है minus two, four into minus two, four क्यों आया क्योंकि यहाँ फोर लिख रखा है, एटम इतने हैं, is equal to zero. Zero आपको पता है ना क्यों लगा रहे हैं, क्योंकि न्यूट्रल कंपाउंड है, इसमें अभी आपको कोई चार्ज शो नहीं हो रहा है। अभी हम वो एग्जाम्पल्स भी करेंगे जिसमें चार्ज भी होगा। तो two plus x, four to चार minus eight is equal to zero, x की वैल्यू कितनी आएगी minus six is equal to zero, और एक्स की वैल्यू आ गई है प्लस सिक्स। तो एस मतलब सल्फर का कितना oxidation नंबर आया है, प्लस सिक्स आया है। नेक्स्ट हम oxidation नंबर निकालेंगे इसमें सी एल का, और इसमें आप देखो इसमें चार्ज भी शो हो रहा है, तो कैसे करेंगे इसे हम सी एल को मान लेंगे सबसे पहले एक्स प्लस फोर है ऑक्सीजन, तो फोर इंटू ऑक्सीजन का हमें पता है minus two is equal to, अब इसमें ज़ीरो नहीं आएगा इज इक्वल टू के, क्यों ज़ीरो नहीं आएगा, अब ये न्यूट्रल कंपाउंड नहीं है, इसमें आपको चार्ज दिया गया है और चार्ज क्या है माइनस दिया गया है, तो इसका मतलब क्या है minus one. X four to जा एट नेगेटिव माइनस वन, और एक्स की वैल्यू कितनी आएगी माइनस वन, और एट इधर जाएगा पॉजिटिव हो जाएगा, तो एक्स की वैल्यू इसमें आएगी प्लस सेवन। तो क्लोरीन का कितना आ रहा है इसमें oxidation number plus seven. Next है C R two O seven minus two, तो सी आर टू को टू इंटू एक्स ले लेंगे क्योंकि सी आर का हमें निकालना है, प्लस सेवन ऑक्सीजन का हमें पता है माइनस टू होता है, और इसमें क्या है माइनस टू, तो इज इक्वल टू किधर क्या रखेंगे minus two, two x सेवन टू ज़ा minus fourteen is equal to minus two, इस माइनस फोर्टीन को उधर लेके जाएंगे सबसे पहले हम, तो प्लस फोर्टीन हो जाएगा ये, तो two x is equal to कितना आया ट्वेल्व, और एक्स की वैल्यू कितनी आ गई है positive six. C R two में सी आर का कितना आया आपका plus six oxidation number. Next है एन ओ थ्री नेगेटिव, तो इसमें हमें एन का निकालना है तो एन को एक्स ले लेंगे, थ्री इंटू oxidation का पता है minus two is equal to minus one, क्योंकि नेगेटिव चार्ज दिया गया आपको, तो x minus six is equal to minus one और एक्स का कितना आ जाएगा माइनस वन और ये सिक्स उधर जाएगा plus six, x is equal to five, positive five. इसमें हम प्लस का साइन भी लगाते हैं। इसमें कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स भी हैं जिनका oxidation number आपको पता होना चाहिए। जैसे S O four minus minus मतलब इसका oxidation number क्या होता है माइनस टू होता है। एन ओ थ्री नेगेटिव का oxidation number होता है minus one, N H four plus का oxidation number होता है plus one, and C O three negative negative मतलब माइनस टू का इसका oxidation number minus two, P O four minus three का oxidation number minus three and C N का oxidation number minus one. C N भी इंपॉर्टेंट है, कई जगह आता है तो इसमें आपको डायरेक्ट रखना पड़ेगा। सी एन का oxidation number क्या होता है, नेगेटिव वन होता है। इस वीडियो में हम इतना ही करेंगे और जो नेक्स्ट वीडियो हम बनाएंगे उसमें हम क्या पढ़ेंगे, redox reactions in terms of oxidation number. तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, समझ आई हो तो please like share and comment करो। और अब तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें।